इस वीडियो में मैं reservation का प्रॉपर यूटिलाइजेशन और इसके इम्प्लीमेंटेशन के बारे में डिस्कस करूंगा। मेरे हर एक वीडियो के तरह इस वीडियो में भी मैं एक ऐसे सॉल्यूशंस के बारे में डिस्कस करूंगा जो कि बहुत ही यूनिक होने वाला है। देखिए, भारत के लिए reservation कोई नया टॉपिक नहीं है। जब से आज़ादी मिली है तब से reservation चला आ रहा है। बहुत सारे लोगों का ये आर्गूमेंट हो सकता है कि हमें पचहत्तर सालों से reservation दिया जा रहा है, फिर भी इसका आज तक सॉल्यूशन क्यों नहीं निकला। और दूसरा आर्गूमेंट ये हो सकता है कि reservation caste के आधार पर क्यों, गरीबी के आधार पर क्यों नहीं। मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि हमारे देश में caste के आधार पर पचहत्तर वर्षों से reservation दिया जा रहा है और ये चलता ही आ रहा है। इसका दो ही मतलब हो सकता है, या तो इस reservation system से कोई फ़ायदा नहीं हुआ, या फिर उन्नीस सौ पैंतालीस से आज तक कोई कंपैरेटिव एनालिसिस नहीं हुआ। अब चलिए reservation से रिलेटेड कुछ सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मैं ये अक्सर सुनता हूँ कि बहुत सारे लोग क्रीमी लेयर का फॉर्जरी करके reservation प्राप्त कर लेते हैं। इस फॉर्जरी को रोकने का उपाय मैं ऑलरेडी आधार लिंकिंग वाले वीडियो में बता चुका हूँ कि कैसे हम पेरेंट के पैन कार्ड का इस्तेमाल करके हम ये पता कर सकते हैं कि अप्लाई करने वाला व्यक्ति क्रीमी लेयर के अंदर आता है या फिर नॉन क्रीमी लेयर के अंदर आता है। मेरे हिसाब से इसके लिए कोई सर्टिफिकेट ही नहीं होने चाहिए, ये डिटेल्स डायरेक्टली आधार कार्ड से आना चाहिए। जैसे कि कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन कैंडिडेट के आधार कार्ड से ये पता कर सके कि वो व्यक्ति क्रीमी लेयर में है या फिर नॉन क्रीमी लेयर, और उसके आधार पर उसे reservation मिल सके। देखिए, मेरे हिसाब से अगर आप पचहत्तर वर्षों से किसी एक खास वर्ग को reservation दे रहे हैं तो उस वर्ग में ज़रूर कुछ ना कुछ इम्प्रूवमेंट तो हुआ ही होगा। इसके आधार पर मैं यही कहूँगा कि सभी caste के लोगों का फैमिली इनकम के आधार पर एक एनालिसिस होनी चाहिए और उस एनालिसिस में कोई भी caste पीछे छूट रहा है तो उस caste को reservation मिलना चाहिए और ये एनालिसिस हर एक पाँच साल में होनी चाहिए। reservation का एक और एंगल हो सकता है, जैसे कि जो लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं उन्हें reservation मिलना चाहिए और जो लोग पॉवर्टी लाइन के ऊपर हैं उन्हें reservation नहीं मिलना चाहिए। उम्मीद है कि reservation पे आज का ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो गवर्नमेंट तक पहुंच सके और हमारे सोसाइटी का कुछ तो भला हो सके।